अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। मेरा आज का जो टॉपिक है वो ये है कि जो बच्चे खाना शौक़ से नहीं खाते उसका क्या हल है। सबसे पहली बात तो ये कि जो बच्चे हैं ना वो कभी भी खाना रिपीट करके नहीं खाते हैं। वो वो वैरायटी चाहते हैं खाने में, कभी भी एक जैसी चीज़ वो डेली नहीं खा सकते। और ख़ास तौर पे वो बच्चे जो खाने के चोर होते हैं, खाने का उनका दिल नहीं चाहता, तो वो तो कभी भी चीज़ को रिपीट करके नहीं खाते। वो वैरायटी मांगते हैं खाने में। और आपके घर में ही चीज़ें होती हैं, आप उन उन्हीं चीज़ों से वैरायटी बना सकते हैं खाने में। मेरे पास कुछ टिप्स ऐसी हैं जिनमें आपका बच्चा हेल्दी हो जाएगा, उसकी सेहत अच्छी हो जाएगी। सबसे पहले जो मैं आज शेयर करूँगी वो एक ऐसी टिप है जो ब्रेकफास्ट में यूज़ होगी। नाश्ता आप बच्चे को दें, वही आटा, वही अंडा, चीनी, दूध जो आप उसको रोटी अंडे के शक्ल में देती हैं, यानी आप पराठा अंडा देती हैं या आप उसको रोटी देना चाहती हैं, दूध देना चाहती हैं, तो हम उसी को ज़रा वैरायटी में लेके आएँ और उसको ज़रा डिफरेंट करके दें तो वो शौक़ से खाएगा और इससे बच्चा हेल्दी हो जाएगा, उसकी चीक्स हेल्दी हो जाएंगी और वो आप खाना शौक़ से खाने लग जाएगा। बहुत इजी सी टिप है। इसे आप पैन केक कह सकते हैं, आप इसे मीठा पूड़ा कह सकते हैं, आप इसे कुछ भी कह सकते हैं। इसमें मैं आ, कुछ चीज़ें ऐड करूँगी और उस उसको बिल्कुल बस मिक्स करना है और तवे पे डाल देना है। और बच्चे के शौक़ के हिसाब से आप उसमें डिफरेंट चीज़ें ऐड और भी कर सकती हैं। और एक और बात, इसको आप जो पैन केक है मैं बनाऊंगी, इसको आप मीठा और नमकीन दोनों तरह से बना सकते हैं। चलें सबसे पहले रेसिपी बनाते हैं और फिर अच्छा जी, इस रेसिपी के लिए सबसे पहले ये एक कप दूध ले लेना। मैंने एक कप दूध ले लिया, आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से ले लेना, आधा कप भी ले सकते हैं। मेरे तीन बच्चे हैं, मैं तीन बच्चों के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैंने एक कप दूध लिया। अब एक कप दूध में तीन चम्मच मैंने चीनी डालने हैं। तीन चम्मच मैं ना चीनी डाल चुकी थी दूध में, पहले से मिक्स कर ली थी, तो इसलिए मैंने सिर्फ आपको दिखाने के लिए डाली है। मैंने चीनी मिक्स कर ली थी, फिर मुझे याद आया कि चलो इस पर वीडियो बना लेते हैं। अच्छा, ये मैंने चीनी मिक्स कर ली तीन चम्मच। उसके बाद इसके अंदर दो अंडे डालेंगे। आप एक अंडा भी डाल सकते हैं, कोई मसला नहीं है। आ, दो अंडे मैंने डाले हैं और दो इसके बाद इस ये इतनी एनर्जी वाला खाना है, मतलब देखें चीनी भी हो गई, दूध भी हो गया, अंडा भी हो गया। अब बच्चा अलग अलग ये चीज़ें नहीं खाता, अगर वो ये नहीं खाता, आपको तंग करता है, तो अब ये सारी चीज़ें हम इकट्ठे करके भी उसको दे सकते हैं। उसको एनर्जी मिल जाएगी, सुबह सुबह नाश्ता उसका बहुत हेल्दी हो जाएगा। इसमें मैंने दो अंडे डाले हैं, दोनों अंडों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। चीनी भी मिक्स हो जाएगी दूध में और अंडे भी मिक्स हो जाएंगे।
इसके बाद फ्लेवर के लिए इसमें वनीला एसेंस डालूँगी। अगर वनीला एसेंस नहीं है आपके पास, घर में नहीं है, तो it's okay, कोई ये कंपलसरी नहीं है। मैं इसके अंदर एक कतरा वनीला एसेंस का डालूँगी, उससे ज़रा टेस्ट और ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। और ये एक बोतल पड़ी हुई साल साल ख़त्म नहीं होती। उसके बाद बेकिंग पाउडर, ये भी ऑप्शनल है, अगर आपने डालना है तो ठीक है, नहीं डालना तो भी it's okay. ये हाफ़ टी स्पून मैंने बेकिंग पाउडर के डाला है, इससे थोड़ा फ्लफ़ी सा फूल फूला हुआ बन जाता है ना, इसलिए। अच्छा, मैंने अब हाफ़ टी स्पून बेकिंग पाउडर डाल लिया। अब मैंने अपने हिसाब से इसके अंदर तीन डोंगे के चम्मच जो है ना वो आटा डाला है। आप मैदा भी डाल सकते हैं, आप आटा भी डाल सकते हैं। मेरे पास ये मार्केट का आटा है, वाइट आटा है, मैंने वो डाला है। आप मैदा डालेंगे तो भी बहुत अच्छा बनेगा, आप देसी आटा डालेंगे तो भी बहुत अच्छा डलेगा, आप बनेगा, और अगर आप सफ़ेद आटा डालेंगे तो भी अच्छा डलेगा। मेरी रिकमेंडेशन ये है कि आप देसी आटा डालें जो घर में आपके होता है। मैं मोस्टली देसी ही आटा डालती हूँ, उससे ज़रा ना ताकत मिलती है बच्चे को ज़्यादा। बहरहाल ये मेरे पास मार्केट का आटा था अभी अवेलेबल, मैंने ये वो डाल दिया तीन चम्मच। इसको अच्छे से अच्छे से बहुत अच्छे से मैंने बीट कर लेना है, इसके अंदर कोई भी गुठली ना रह जाए, कहीं से भी कोई लम्स ना हो। इसको बहुत अच्छे से बीट कर लेना। आप चीनी कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और सबसे मज़े की बात है, इसी बैटर में आप नमक मिर्च डाल सकते हैं। आप चीनी ना डालें, नमक मिर्च डाल दें। आप इसके अंदर कोई भी वेजिटेबल डाल दें, ये बहुत हेल्दी है। आपका बच्चा मीठा खाना नहीं चाहता, आप नमकीन चीज़ बना नमकीन चीज़ बच्चे कुछ शौक से खाते हैं, कुछ मीठी चीज़ शौक से खाते हैं। अब इस पॉइंट पे जब बैटर मिक्स हो गया ना, आप कोई भी फ्रूट भी इसके अंदर डाल सकते हैं कट करके। जो भी घर में फ्रूट अवेलेबल है उसको कट करके डाल दें। बनाना है, मैंगो है, स्ट्रॉबेरी है, कुछ भी है उसको इसके अंदर ऐड कर दें। मैंने इसको प्लेन बनाना था, आज मैंने इसके साथ इसके अंदर टोस्टिंग करनी थी चॉकलेट की, इसलिए मैंने इसको प्लेन बनाया। मैं मोस्टली इसके अंदर वेजिटेबल भी डाल लेती हूँ, नमक वाला भी बनाती हूँ, कभी मैं इसको फ्रूट्स डाल के बना लेती हूँ। मैंगो वाला मेरे बच्चे बहुत पसंद करते हैं, एप्पल, बनाना, जो भी अवेलेबल हो आप इसके अंदर डाल दें। अब ये देखें, एक बहुत बड़ा बच्चे के लिए एनर्जी बूस्टर हो गया। इसके अंदर कितने ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स हो गए जो कि हमारा बच्चा मोस्टली नहीं खाना चाहता। अब मैंने तवे को ग्रीस कर लेना हल्के से घी के साथ, देसी घी लगाएं, डालडा घी लगाएं, ऑयल लगाएं, जो भी। मैंने इसको हल्का सा ग्रीस कर लिया। आप फ्राई पैन में भी बना सकते हैं, मेरे पास ये तवा है, ज़रा भारी है, इससे चिपकता नहीं है, इसलिए इसमें मैं बना लेती हूँ। इसको मैंने ग्रीस कर लिया। अब मैंने डोंगे के चम्मच से इसके अंदर जो है वो डाल देना है बैटर। दो डोंगे के चम्मच डाल दें, छोटा बनाना है एक डोंगे का चम्मच डाल दें, बड़ा बनाना है इससे ज़्यादा के बना लें। अब मैंने दो डोंगे के चम्मच डाले, मैंने यही साइज़ रखना है।
अब मैंने ये सारे बना बना के ना रख लेने हैं एक प्लेट में इसी तरह से। इसको थोड़ी देर रेस्ट देना है। हाँ एक और बात, बेकिंग पाउडर आपने डाला है ना तो आप बैटर को पंद्रह से पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट भी दे सकते हैं तो वो ज़्यादा फ्लफ़ी बनेगा। अगर कम टाइम है तो फाइव मिनट्स के लिए आप इसको ज़रूर बैटर को रेस्ट दें। अभी इसके अंदर तवे पे मैंने इसको डाल दिया है, एक साइड हाफ़ कुक हुई है और मैंने इसको फ्लिप कर दिया है। देखें कितना सॉफ्ट सा बना है बिल्कुल और बहुत जल्दी जल्दी से बन जाती है रेसिपी। अब एक साइड हो गई है, अब मैं इसको दूसरी साइड फ्लिप करूँगी। इसी तरह से मैं बना के रख लूँगी थोड़े से और फिर उनको बाद में बच्चों को सर्व कर दूँगी। ये देखें कितने प्यारा कलर आया है इसका, बहुत अच्छा सा पिंकिश पिंकिश सा। इसी तरह से बना देने हैं और ये बच्चे इतने शौक़ से खाते हैं, छोटे छोटे बच्चे भी। अब ये देखिए मैंने सारे इकट्ठे बना के रख दिए हैं, कोई सा भी चॉकलेट ले ले, ये मेरे बच्चे अब खींच रहे हैं, चॉकलेट दे दे मामा, चॉकलेट दे दे, लेकिन मैंने इसके अंदर टोस्टिंग करनी है। आजकल गर्मियाँ हाथ में पकड़ने से चॉकलेट मेल्ट हो जाती है। आपके पास नोटेला है, जैम है, चॉकलेट है, कुछ भी है आप इसके अंदर डाल सकते हैं। इसके अंदर जैम भी डाल के दे सकते हैं आप बच्चे को। ये मैंने इनको चॉकलेट लगाना है, इस तरह से टोस्टिंग करनी है और ऊपर नीचे इनको कर देना है। और बच्चों के हाथों को चॉकलेट भी नहीं लगना और खाना भी उनके लिए ईजी होगा। ये देखें जी, ये एक बच्चे का तैयार हो गया, दूसरे का, तीसरे का, इसी तरह से मैंने रेडी कर लेना है और इन्होंने शौक़ से खा लेना है। जिस जगह मैंने चॉकलेट लगाया आप इस जगह फ्रूट्स लगा सकते हैं, आप इसके अंदर जगह जैम लगा सकते हैं, जो भी आपका बच्चा पसंद करता है लगा सकते हैं। इवन कि आप इसको डबल करने की बजाय आप इसको सिंपल भी दे सकते हैं, सिंपल भी बच्चे खाते हैं बहुत। आ, मतलब आप चेंज कर कर के दें, डेली एक जैसी चीज़ नहीं दें, कभी उनको किसी तरह, कभी किसी तरह, कभी किसी तरह से दें और यकीन करें आपका बच्चा हर बहुत शौक़ से ये खाने लग जाएगा। आप लंच बॉक्स में भी बच्चे को ये बना के दे सकते हैं। आप साइज़ थोड़ा छोटा भी रख सकते हैं इस चीज़ का, साइज़ थोड़ा छोटा रख लें। और अगर आप बेकिंग पाउडर नहीं डालते it's okay, वो फिर भी इतना ही फ्लफ़ी अच्छा बनेगा। और बेकिंग पाउडर डेली नहीं भी बंदा डालना चाहता कि नहीं अच्छा होता बेकिंग पाउडर डेली बेसिस पे बच्चों को डाल के देना। ये आज की मैंने रेसिपी में डाला है, मैं रेगुलरली बेकिंग पाउडर नहीं डालती, बहुत सिंपल सा मैं बनाती हूँ, दूध में चीनी, अंडा और आटा डाल के मिक्स कर दिया। अगर फ्रूट फ्रूट अवेलेबल है तो वो डाल दिया। अब ये एक बड़ा था, इसको मैं इस तरह करके फ़ोल्ड कर दूँगी और मैं बच्चों को दे दूँगी। आप भी ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत अच्छी रेसिपी है, आपके बच्चे शौक़ से खाएंगे। ये मेरे बच्चे मुझे डायरेक्शन दे रहे हैं कि इस तरह से लगाएं, इसके अंदर और लगाएं। एक कह रहा है ये मैंने खाना है, ये मैंने खाना है, इस तरह से बच्चे करते हैं। एक जैसी चीज़ है बच्चों को मसला हो जाता है, नहीं वो ज़्यादा अच्छी है, वो मैंने खानी है, ये मैंने खानी है। अब यहाँ पे एक पैन केक का जो है ना वो हो गया कि ये वाला मैं खाऊंगा। आपने रेसिपी देखी, ये बहुत मज़े की रेसिपी है, मेरे बच्चे बहुत शौक़ से खाते हैं। आप मैदा भी यूज़ कर सकते हैं, आप आटा भी यूज़ कर सकते हैं, आप चीनी ना डालना चाहें आप नमक डाल लें। आपकी बच्चा अगर कोई वेजिटेबल खाता है शौक़ से, आप उसको वेजिटेबल डाल के दे दें।
आप प्याज, टमाटर डाल के दे दें, नमक डाल के दे दें इसी रेसिपी में। इसके अलावा आप इसको बैटर को मिक्स करते हुए अंदर फ्रूट्स कट करके डाल सकते हैं, मैंगो, स्ट्रॉबेरी, जो भी चीज़ है आपके पास। इवन आप इसको पकोड़े के बैटर की तरह भी बना के दे सकते हैं। बच्चों को खाना तब्दील कर करके दें, डिफरेंट करके दें, यूनिक चीज़ उनके लिए बनाएं और बहुत शौक से खाएंगे। अगर जहाँ मैंने चॉकलेट लगाया, आप वहाँ पे मैंगो लगा सकते हैं। आजकल मैंगो बहुत हैं, कुछ भी कर करके दे सकते हैं। लेकिन ये इतनी हेल्दी रेसिपी है, इसका इससे आपका बच्चा हेल्दी हो जाएगा बहुत ज़्यादा। ओके जी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।